प्रेइट प्रेइगल राइट एंगल ट्राइंगल और ऑफ गिवन है तो क्या है और अगर अपर इसकी मतलब एक साइड को X माल ले और बेस को क्या माल ले तो इसका area maximum तब ही होगा तब ही होगा जब यह क्या होगा बैटा स्क्टार इस एक्वाइब स्क्राइब द्वाइब स्क्राइब यह इस इकोल टू हाफ टी वैलिव ठीक है वाइड हो जाएगा अंदर रूट ऑफ माइनस किता एक स्क्वार रूट ऑफ किता एक स्क्वार माइनस थी है सर अगर आपन बात करें तो आपने पास आजाएगा डी एवाइड यह इसा कैसे निकालें गया हाफ टो ठीक है एक्स तो चुब एक सक किता होगा वन अपॉन में टू अटरूट ऑफ एच स्क्वार माइनस कितना एक स्क्वार माइनस और यहां पर कितना होगा माइनस 2 एक्स प्लस अनडरू तक x square minus x square तो चुद बिट x का differentiation किता आ जाएगा बिटा अपने पास नाओ इस वुड बी इक्वल तो वाट 0 तो ने को बता ही कि आपकी बात को भी समझते हैं आपकी बात को भी समझते हैं सबसे पहले तो बता है यह तो उपर जाके जीरो हो जाएगा तो वी आर एंड अप विट माइनस x square अंडरूट आप x square माइनस x square is equal to x square अपन मैं अंडरूट आफ x square माइनस x को ठीके ने मिटा अपन ने पूरा इसको उस तरब बेज दिया ठीके सर माइनस वाला पाट positive हो गया चला मैंनू 10 तो रोज हो रहा है वही आज भी होगा क्या हाँ या सर x square माइनस x square is equal to x square आगे बोलूँगा तो हो जाएगा x square is equal to 2x square और सर इसके बाद आप बोलोगे x square की value होती है x square प्लस y square is equal to 2x square फिर आप बोल दोगे सर क्या मैं बोल दूँगा भाईया y square is equal to x square और y is equal to x तो सर एक्स इक्वल टूओ आगया इसका मतलब ट्राइंगल तो इसका मतलब ट्राइंगल तो क्या है बिटा आपको एक बार समझ भी होगी एवाई है d-a-by-bx हमारे पास था किता माइनस of x square अडरूट ऑफ ह स्क्वर माइनस x square प्लस अडरूट ऑफ एस स्क्वर मानस एक्स क्या यही क्या कहने को तो यही था आप पास डी एबाई डीएक्स इसका डबल डिफेंटिशन करना चाहिए पहले ताप इसका चाहो तो यह से ले लो यह से तो वह शायर थोड़ा और इसी हो जाए चल ठीक है अगर तू बोलता है तो अपन डीए बाई डीएक्स कोई एक लेवल आगे लेके सब्सक्राइब अब साइसका डिफेंट इससे का डिफेंटिशन क्रें वाए दिएक्स अपने अगर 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 अपन इसका डिफेंटिशन करें तो दीएक्स और you as well स्कुरुनू किता स्कूर माइनस गिए स्कुरृ माइनस स्कुरू इंटी बाइधımızı दी छॉफ एंटो to why डी एकस अंडर रूक स्कुरू माइनस एकक्स ंंडरूट अ चिजा है एकश स्कुरूर के सिरड़ा थोड़ा समझते हैं और अच्छे सेश समझते हैं उसा डिफरनी लेकिन देखना है स्वेर का डिफ्रेंटेंटेशन में जहीं क्या होगा जीर भी ऐसस्वेर कि creation हो जाएगाया एं सब्सक्राइए क्लिगोग कर दो दो है यह तो कहता होुए बाइनता था रूटर ओंडर Voor सक्वेर उर इसका यह दो hacerlo सब्सक्राइब देखो एक बात है आप आगे चलो ना चलो आप आगे कराओ ना कराओ एक स्टेप यह कुछ ना भी करें तो हुआ अगे मैनस ले ले को माइनस यह मैनस और वाला मइनस आप लेने की बात कर रहा हूं तो बच किता अपने पास देखो जड़ा अंडरोट ऑफ एक स्कुर माइनस एक स्कुरह प्लस देखो एक बात बोलू क्या जैसे जैसे ही आप मान सकते हो कि यह क्या है पिर भी अगर एक और बात समझनी है तो यहां एक बात और देख लें बड़ा मज़ा है माइनस हाफ बच ही गया देख यह बच ही गयाँ बच ही गया देख बच ही गया अगदर रूट औप एक स्कोर मैंटे आपको और एक स्कोर माइनस पार सब्सक्या नहीं तो श्रक बचेगा उल्टीमेटली मइनस हम अपॉन में अंडर हूट वर टू एक श्कोर माइनस कित था एक स्क्रट मैंनस को जतना समझ में आ रहा है एक्स बच गया माइनस हाफ एक्स मतलब लेस देन जिए इसका मतलब इस इस पॉइंट ऑफ पॉइंट ऑफ मैक्सिमा उससा समझाना क्या चाहते हो बहुत आराम से बोलते हैं तो फोर एक्स चलेगा और अगर यह फोर इस चलते चलते नीचे भी आ गया तो भी देख लीड़े एक्स एक्स चैंसल बनजाए टू सबसाइए तुना अंसर को और अच्छा करवा दिया कि वह माइनस फोर एक्स अपन लेना भूलके थे अब अगर माइनस फोर एक्स ले भी रहे है तो देखना अंसर किता गया माइनस टूट इस वाट लेस दन जीडो वेरी is given of a right angle triangle of a right angle triangle then showed it show that maximum area will be when the angle between them is pi by three triangle will be having will be having maximum area maximum area when angle is when angle is pi by 3 that is equal to 60 degree ठीक है सर यह अब angle पर आ गए ठीक है ने बटा अपने को कुण सी बड़ी बात है सबसे पहली बात है सबसे पहले तो क्या बोल रहे है और द्यान से सुन when the length of one side and hypotenuse is given मतलब y plus h is something is equal to k अभी सर यह क्या है के तो मुझे भी नहीं पता तो आपको भी नहीं पता उन्होंने बोला है कि इस given मतलब वो जीच कुछ भी हो सकती है यह constant उन्होंने given देखे रखा है और इस constant के बल्बूते पर ही एक बात बोलना चाहते हैं कि यह माल लीजेगा कि y is equal to k minus h कि मैंने बोला चलो हम try करते हैं कुछ को call करना अब आगे बात करते हैं बिटा कि area क्या होता है सबसे पहले तो area area is equal to होता है half length into height मतलब ही तो यह होता है अब कोई बच्चा कर मुझे यह बात बता दे क्या मैं y क्या मैं y को under root of बच्चा अगर बोले इसे पिछले आले question लिखा था अंडर रूट ऑफ स्क्वेर माइनस एक स्क्वेर निख सकता हूं क्या पाइतागरस से य है तो य का स्क्वेर इस एक स्क्वेर माइनस एक स्क्वेर ठीक है लिख तो सकते हैं लेकिन अब आपको एच की भी निकाल नहीं पड़े क्या है एक प्रकार से अपने बात करें तो य को आप ने लिख तो दिया क्या कि है एक स्क्वेर म regulations किता एक स्क्वेर लेकिन आपको यह सदाइट तो यह नहीं नहीं तो उल्टा अपन ऐसा करते है इसको फिर एक स्मार उन्हें वह ज्यादा वह जादा ईजी हो जाएग हो जाएगा मतलब क्या अगर तो अगर मैं माननों पी तो तुम्हारे लिए क्या हो जाएगा हाफ वाई इंटू पी आप वाई इंटू किता पी क्या तुम कंफर्टेबल चल रहे हो पी में इसको क्यों यहां पर है इसले नहीं मान रहा था विटा क्योंकि अपने को एक्स और वाई के दो वैरेबल यूज सकता हुजू करने थे सबस्क्राइब कर से तुम्हारे को अपन एक्स को एलिमियेट तो यहां थोड़ा समझाता होँ वापस से हाफ एकस इंटू आफ था सब्सक्राइब करना चाहरे हो क्योंकि X तो फिदर में गिवन ही नहीं क्यों नहीं गिवन है एक साइड और एक हाइपटिनियस का सम गिवन है तो य और ही ठीक है पिटा चलने तो समझ रहे हैं डाउट आएगा तो पूछेंगे बिल्कुल बिटा आप आराम से पूछ सकते हो A is equal to half Y, half Y अब उसके बात क्या है? H square माइनस किता है तुम्हारे पास Y square तो सरी है H square माइनस Y square का क्या लोजिक है? H square माइनस Y square का लोजिक यह है अगर आप समझोगे मेरे पास तो अगर आपन बात करें तो बता Y की जगह पे क्या लिग सकता हूँ? K-H, Y की जगह पे क्या लिग सकता हूँ? K-H का whole square ना? तो H square या H की जगह पे क्या लिग सकता हूँ? K-Y, H की जगह पे क्या लिग सकता हूँ? K-Y, तो यह अपर इंट्री मेंट्री हो जाएगा K-Y का whole square माइनस Y का स्कूर, ठीके सरी समझते हैं, A is equal to half Y, under root of खोलोगे तो हो जाएगा K square, plus Y square, minus 2KY, minus Y square, ठीके सर, यह बात भी सही है, कि आपने इसको खोला K square, plus Y square, Y square से Y square, शायद क्या होगे, cancel, ठीके सर, तो question क्या बज़ गया, A is equal to half Y, K square minus 2KY, सरो सर, अब यहाँ तक पहले हमको समझने दो, और doubt पूशाओ, दीएवाइवाइवाइवाइवाइ पाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइ करना जाता हूं कि जब भी आप यह करो तो आप कुछ करो क्यों जब इंसान कॉपी करता है तो समझ में आता है तो इसको समझ में आता है कि अच्छा से लिखे रहा हूं आपर ताकि तुम लोग के लिए बहुत क्लिए हो जाए मेरा डिय डिय कट पे चल रहा है half minus ky minus ky upon में under root of k square minus 2 ky minus ky upon में under root of kittah k square minus 2 ky plus under root of kittah k square minus 2 ky is equal to kittah 0 तक ऐसा लिखना ही पड़ता है तुझे पता है कि अपना rule ये चेवरा है कि हमेचा ऐसा ही लिखना पड़ता है चलो सर मात माननेते हैं कि इस 0 को उदर भीज़ देरो बटा तो minus ky upon में k square minus 2 ky is equal to minus under root of k square minus 2 ky minus से minus cancel हो गया किया हाँ बटा minus से minus तो cancel हो गया सर आगे क्या इसको भीज़ दो दर तो यहाँ पर क्या आजाएगा ky is equal to k square minus 2 ky ठीक है सर इसको उदर भीज़ दिया कि इसको भीज़ दे किधा ky is equal to किता k को ओ वाओ सर अब अगर मैं बच्चों से बोलू 1k को और 1k को कार्ट दे तो तरह पास k is equal to शाद आगया 3 वा k is equal to किता आगया तरह पास 3 वाँ तो सर इन सब से क्या चल रहा है आप यह सब से क्या बताना चाहरे है question का मतलब क्या है अगर अपना आगे बात करें question का मतलब क्या है तो k is equal to 3y आ गया बस बच्चा यह बोल दे यह बोल दे आरा हम से फिर तरह है एक कितना होगा तो सर में एक तो हो जाएगा के माइनस y मज़े है इतना बोल दो कर दो अगर मुझे यह पहस्ट टीटा इस इक्वल टू बेस अपॉन में है इस सब्सक्राइब य यह सब्सक्राइब कि यह से इस यह इस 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 सब्सक्राइब है यह थो गया नहीं गोलनासि डिग्री अमता है को सब्सक्राइब आपके तो नहीं आ गया तो कैसे अभी क्वेश्टम हो गया है नो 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 क्यों बोल रहे हो क्या डबल डिफरेंटिशन करना बाकी है क्या डबल डिफरेंटिशन मैं ही कर रहा हूं कि तेरे हवाले छोड़ूं तो लेकिन देख भी सही किस्ट क्यों तो हो चुका है और लॉजिक का है कि कैस्ट का लॉजिक कि यह है गोश्टिन को दिखना चाहिगा तो तुम न कर मैं के स्कोर मइनस क्या इस फ्रi toky कि यह और बहार चल रहा है हाँ हाँ चे तो मतलब नहीं है क्योंकि हाफ का डिफरिंट्रिंटरिशन होता है नहीं सब बहुत सिंपल सारी बात है अगर इसको के श्कूर माइनस त्रीके वाय माले और इसका डी-2 ए वाय डी-2 वाय स्वार तो आपको पता ही ऊपर क्या होता है कि आप करोगे च्पोए स्क्राइब करों जाएगा किapping जाए-3कट फिर ऑफ फिर मेंस आप करोग मेरा धरन तो है पूरी कहानी चलाना बस मेरा इतनी इच्चा है कि डबल डिप्रेंटेशन वाले पार्ट से कोई बच्च डरे ना क्यूं न डरे कुछ ही नहीं बढ़ा उसमें अपने को आराम से डबल डिप्रेंशन करते जाना है और सब्सक्रीण को इस कोई आंसर निकालना तो अगर आप धंग से देखो तो माइनस 3 के अंडर रूट आफ डे स्क्वार माइनस 2 के वाय माइनस माइनस प्लस प्लस किता के स्क्वार माइनस किता 3 के वाय अपान में किता अंडर रूट आफ किता के स्क्वार माइनस 2 के वाय और अपान में किता के स्क्वार माइनस 2 के वाय तो सर क्या करना है सबसे पहले तो जहां जहां के है तो के की वेलू किती है 3 के की वेलू किती है 3 के की वेलू किती है 3 के को प्रूट करने पड़ेगी सर क्या तनाल